हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज लेक्चर 4 प्राइम नंबर्स के कुछ कोस्टन्स और आंसर्स ठीक है देखेंगे इसमें हमने कुछ कोस्टन्स करेंगे और अब आप हमारे लेक्चर्स अनेकेडमी के लर्निंग एपे भी देख सकते हैं ठीक है वहाँ लाइट डाउट भी पूछ सकते हैं ठीक है वहाँ भी हमको जरूर फॉलो कीजिएगा देखते हैं इसके पहले हम नंबर सिस्टम का पार्ट 1, पार्ट 2 और प्राइम नंबर्स डिटेल में पढ़ चुके हैं इन सब वीडियो का जरूर देखेगा और प्राइम नंबर को तो जरूर देखेगा क्योंकि हम अभी उसी के कोस्टन सा और आंसर करने वाले हैं देखते हैं, सबसे पहले एकदम बिसिक सा कोस्टन, नंबर 1 इस, ठीक है, 1 नंबर क्या है, आप्सन दिया है, प्राइम नंबर क्या होता है, ऐसे नंबर जिनके only या फिट exactly 2 factors होते हैं, ठीक है, मतलब जो सिर्फ दो ही नंबर से डिवाइड होते हैं, किस से, 1 से और खुद से, और composite number क्या होता है, ऐसे natural number जिनके 2 से ज़्यादा factor होते हैं, ठीक है, तो अगर 1 को देखेंगे, तो 1 का तो केवल और केवल एक ही factor है, और क्या था, prime का 2 और composite का more than 2, ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये ना तो prime हुआ, ना ही composite हुआ, तो हमारा answer क्या हो जाएगा, none, ठीक है आप second question देखते हैं, इसमें पूछा है कि which number can be prime, किस तरह की number prime हो सकते हैं, और हमको option क्या दिया हुआ है, odd only, even only, odd only, sorry, both odd and even या फिर none, ठीक है, किस तरह की number prime हो सकते हैं, तो हम लोग जानते हैं क्या कि 2, only as a number है, जो even भी है, और prime भी है, ठीक है, इसके अलावा बातकी के prime number है, और बाकी के जो number है, वो हमारे odd है, तो prime number क्या हो सकते हैं, odd भी हो सकते हैं, even भी हो सकते हैं, तो इसका answer क्या हो जाएगा, आपका C, ठीक है, दोनों अपर तक के easy question थे, इसके बाद जैसे एक question है, how many factors possible of prime number, तो यह तो prime number का सबसे basic है, ठीक है, इसमें question क्या है, option क्या ह 1, 2, या फिर depends on number, या फिर more than 2, तो prime number का definition ही यह होता है, कि जो सिर्फ दो ही number से divide हो, मतलब जिसके सिर्फ दो ही factor होते हैं, ठीक है, exactly two factors, one and itself, तो इसका answer क्या हो जाएगा हमारा, 2, ठीक है, उसके बाद जैसे यह question है, इसको हम लोग को पता होना चाहिए, क्या बोला है, कि prime number और 30 से 70 के बीच में कितने prime numbers हो सकते हैं, ठीक है, मतलब 30 से 70 के बीच में कितने prime numbers हो सकते हैं, option दिया है 9, 10, 11, 12, इसको या तो आपन गिनते हैं, लेकिन क्या है, exam के time में आपन गिन नहीं सकते, count नहीं कर सकते, ठीक है, तो हमको जब shortcut पता है, तो हम वैसे भी count नहीं जैसे 1 से लेके 10 तक, यहां देख चलिएगा right side, 1 से लेके 10 तक prime number किते होते हैं हमारे 4, ठीक है, इसी तरह के से हमको याद रखना है कि 10 से लेके 20 तक होते हैं 4, 20 से लेके 30 तक होते हैं 2, और 30 से लेके 40 तक होते हैं कितने 2, इसी तरह के से हम लोग पूरा 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80 80 से 90 और 90 से 100 ठीक है इतना को हम लोग याद रखेंगे यह जो राइट साइड में है इसको हम लोग याद रखेंगे 4422 322 321 करके ठीक है अब हमको question में कितना पूछा है कि 30 से 70 के बीच का तो अब हम क्या करेंगे 30 से लेके 70 तक ठीक है यहाँ पे का अब कर देंगे मतलब 30 से 40 के बीच में कितना है 40 से 50 के में कितना है 50 से 60 के बीच में कितना है सब को हम एड कर देंगे तो हमारा आ जाएगा total 9 prime numbers तो हमारा answer क्या हो जाएगा A, ठीक है, यहां तक सब basic question थे एक यही था जिसको थोड़ा सा याद करना पड़ सकता है ठीक है, उसके बार देखिए what are first 3 prime numbers यह भी simple question है option है 1, 2, 3, 2, 3, 4 2, 3, 5 या भी 3, 5, 7 तो हम लोग क्या जानते हैं, यहार right side में इसके examples भी लिखे हुए है ठीक है, 1 क्या होता है, यह ना तो prime होता है, ना ही composite होता है तो first option तो नहीं हो सकता इसके बार 2, 3, 4, इसमें देखिए 4 क्या होता है, composite होता है, prime नहीं होता है तो सबसे पहला prime क्या हुआ 3, 2, 3, और 5, इसका answer भी हो जाएगा क्या, C, ठीक है अब जैसे यह question है, यह थोड़ सा logical भी है, अच्छा भी है और आगे के topics के लिए IMP भी है, ठीक है, ठीक है, क्या बोलता है, कि P अगर एक prime number है, तो P square के कितने factors हो सकते है, ठीक है देखिए, P जो number होता है prime, यह सिर्फ दो ही number से divisible होता है, किस से, 1 से और दूसरा, खुझ से, तो अब अगर मैं P को दो बार लिखता हूँ तो यह 1 से तो divide होगा ही, और दूसरा क्या होगा, खुझ से, P square से लेकिन अब यह एक और number से divide हो सकता है, किस से, जब यह number अगर दो बार divide हो रहा है, P square तो यह P से भी तो divide होगा, ठीक है मतलब अब इसके कितने factor होगा है 3, ठीक है, 1 P square और P, similarly अगर आप देखेंगे कि P cube की कितने factors हो सकते हैं, तो इसकी हो सकते हैं 4, कौन-कौन से 1 और P cube तो हो ही सकते हैं, और इस से छोटे degree वाले, मतलब क्या, इस से छोटे power वाले सभी number अगर आप 1 को भी देखेंगे, तो 1 क्या है P to the power 0, यह क्या है P to the power 1, P square और P का cube, मतलब जितने power में हैं, उस से छोटे वाले सभी को हमको sum कर लेना है इसी प्रेकार अगर P to the power 4 का हमको factor पुछता, तो इसके factors 5 हो जाते, 1, P, P square, P, Q and P to the power 4 तो इसी प्रेकार हमको ध्यान देना है कि prime number अगर P का है तो 2 है, P square का है तो 3 है P cube का है तो 4 है P4 का है तो 5 है इसी प्रेकार अगर P to the power N का पूछता है कभी, तो हमारे factors कितने होंगे, N plus 1 ठीक है, इस चीज़ को हमको ध्यान रखना है ये बहुत IMP है, जब हम number of factors निकालेंगे, तो ये उसमें काम आएगा, ठीक है, ये उसके लिए IMP है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा इस question का, ठीक है अब जैसे इसका answer हो जाएगा, B 3, ठीक है, क्योंकि P square का पूछा था, अब आते हैं question number 7 में, क्या बूल रहा है, the sum of 4 consecutive integer is 210, मतलब 4 line से आने वाले numbers का, ठीक है, integer बूला है मतलब positive negative हो सकता है ठीक है, line से आने वाले 4 integers का sum 210 है तो इन में से कौन सा number prime हो सकता है, ठीक है, इसको अब जिसे solve करते हैं, इसके option दिये हुए हैं क्या 51, 53, 57 59, तो देखे, सबसे पहले तो हम वो 4 number निकाल लेते हैं, जिनका sum 210 है, तो मान लेज़े हमारे 4 number क्या है, पहले वाले x हैं, दूसरा वाला x प्लस 1 होगा, दीसरा वाला x प्लस 2 होगा और दीसरा वाला, सरी, चौथा वाला x प्लस 3 होगा, क्यों? क्यों कि इसमें बोला है consecutive ना, मतलब line से आने वाले, और सबका sum हमारा कितना हो जाएगा 210 ऐसा question में दिया हुआ है, तो इसको नमबर क्या होगा? 52, तीसरा नमबर 53 और चौथा नमबर 54 तो इनको हमको चेक करना होता लेकिन option में सिर्फ 51 और 53 है तो हमको सिर्फ इनी दोनों नमबर को चेक करना पड़ेगा, और वैसे भी अगर देखा जाए, तो 52 और 54 दोनों नमबर आपके even है, जो कपी पी प्राइम नहीं हो सकते हैं तो हमको किसको चेक करना है? 51 और 53 को वैसे तो डारेक्ट दिख जा रहा है कि 51 3 से divisible है ठीक है? या तो 17 से divisible है लेकिन इसको अगर देखिए कि अगर हमको चेक करना है प्राइम नमबर का, ठीक है इसमें जैसे बड़ा नमबर है 53, तो हमको अगर 53 को चेक करना होता तो हम क्या देखते? उससे जश्ट बड़ा वाला परफेक्ट इसक्वायर है क्योंसा है? 64, तो देखना है कि वो किसका परफेक्ट इसक्वायर है? 8 का तो इससे सिर्फ छोटे वाले प्राइम नमबर से डिवाइड करके देखेंगे 8 से छोटे वाले प्राइम नमबर क्या क्या है? कि 8 से छोटे वाले 2, 3, 5 पर 7, मतलब इस नमबर तक को देखने लिए हमको सिर्फ 4 नमबर से ही divide करके देखना पड़ेगा तो जब हम 51 को divide करेंगे तो यह 3 से divide हो जाता है इसलिए number prime नहीं है क्या है composite है ठीक है तो अब जैसे option में हमको दो ही option मिल रहा था उसमें का एक तो prime है नहीं तो अगला prime ही होगा ठीक है इसको आप लोग चाहें तो check भी कर सकते हैं यह ना 2 से divide होगा ना 3 से divide होगा ना 5 से divide होगा ना ही 7 से divide होगा ठीक है यह वाला question भी बन जाएगा ठीक है इसके बाद जैसे question और पूछा है कि how many prime numbers are less than 100 ठीक है 100 से छोटे कितने prime numbers होते हैं ठीक है natural number होते हैं तो 0 से कम तो होंगे नहीं मतलब 1 से 100 के बीच कितने prime numbers हो सकते हैं ठीक है तो और इसमें option दिया है कि आप 24 25 26 27 तो इसको भी हम लोग last lecture में भी देखे थे यहां पर एक बडर और playlist को देख लेते हैं ठीक है इसमें हमको किस का पूछाय है one सेले के 100 का इसी प्रकार अगर हमको composite number पूछता हमको बस prime याद है ठीक है इतना को याद अगर कर लेते हैं तो composite पूछता तो क्या हम टोटल में से प्राइम मैनस कर लेते, टोटल में से प्राइम मैनस कर लेते, लेकिन वन और मैनस करते, क्यों, व्योंकि एक नमबर ऐसा भी होता है, जो ना तो प्राइम है, ना तो कमपोजिट है, कौन सा है, नमबर खुद वन ही ऐसा नमबर है, जो ना त असर क्या हो जाएगा बी ठीक है 100 से छोटे प्राइम नंबर किते होते हैं तो 25 होते हैं ठीक है यहाँ पे है भी काउंट करने चाहें अकाउंट भी कर सकते हैं ठीक है यह हो गया और इसके बाद देखिए अगला कॉस्चन विच अमांग दीज इस प्राइम ठीक है एक तरीके से हमको प्राइम नंबर चेक करने के लिए पूछ रहा है ठीक है यह हम पड़े ही वे थे डिविजिबिल्टी ठीक है इसके पहले मतल होता है जब यूनिट डिजिट जीरो या फिर फाइफ ओट यहां तक तो आमको पता रहता है कोई भी नंबर सेवन से कब डिजबिल्टी करना है बचे वे नंबर से माइनस कर देना है फिर जो नंबर आएगा उसको डिवाइट करके देख लेना है ठीक है और 11 के लिए कैसे डिजिट को 9 से multiply करना है और फिर बचे हुए डिजिट में से उसको minus करना है फिर जो हैगा उसको आपको 13 से divide करके देखना है यह disability होता है इसको हम पूरे detail में भी पढ़ेंगे इसमें अभी इसमें हमको check करना है इसमें हम क्या करेंगे जैसे सबसे पहले 172 तो नहीं हो सकता क् नमबर कभी भी प्राइम नहीं हो सकता 2 के अलावा ठीक है और इसके सद्धियान रखना है क्या कि प्राइम नमबर के end में कभी भी 2 और 5 को अगर आप हटा दें तो प्राइम नमबर के end में कभी भी 0, 2, 4, 6, 8, 5 नहीं आता है ठीक है क्या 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 event नमबर के end में कभी भी 0, 2, 4, 6, 8 and 5 नहीं आएगा ये कहा होगे इसके unit digit place में ठीक है ये होगे मतलब अब इसको हम check नहीं करेंगे उसके लावब क्या है कि बचते है 91 91 को check करना अच्छा क्या देखेंगे इससे just बड़ा वाला perfect square क्या होता है 100 100 किसके square है 10 का तो हमको 10 से छोटे वाले prime number से check करना है 10 से छोटे वाले prime number कौन कौन से है 2, 3, 5 and 7 तो इसको अगर हम divide करके देखते हैं तो ये 7 से divisible हो जाता है और divide हो गया मतलब ये number क्या है prime नहीं है ठीक है इसके बचते है 153 को 153 से just बड़ा वाला square होता है 13 का कितना 13 का square हो जाता है तो हमको प्राइम नंबर देखना है 13 से छोटे वाले prime number से 23, 5, 7, 11 और 13 हम इनको सिर्फ इसने ही number से divide करके देखेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि ये number prime है कि नहीं तो यह दिख रहा है कि हम 1 प्लस 5 प्लस 3 करेंगे तो वो 3 से divisible हो जाएगा मतलब यह number 3 से divisible हो जाएगा और यह number 3 से divisible हो गया मतलब यह number क्या रहा प्राइम नहीं रहा यह हो गया composite ठीक है तो यह answer भी नहीं होगा अब last में एक ही option बचता है वही सही है और अगर check करना चाहें तो क्या करेंगे इससे just बड़ा वाला perfect square कि इसका 14 का ठीक है 196 होता है 14 तो छोटे वोले prime number कौन-कौन से है 2, 3, 5, 7, 11, 13 इन सभी number से आप divide करके देखेंगे तो किसी भी number से divisible नहीं होता है और किसी भी number से divisible नहीं हो रहा है 1 से होगा, खुद से होगा मतलब यह number आपका क्या है prime है यह हो गया उसके बाद देखिए इसका answer हो गया D इसके बाद वाला question थोड़ा सा अच्छा है इसको भी थोड़ा सा logical है क्या बोला है कि 2 number odd prime numbers है P1 and P2 ठीक है P1 and P2 दो odd prime numbers है इन में से कौन सा operation लगाएंगे इन सब के बीच कि आने वाला number possibly, मतलब हो सकता है कि prime number सो option दिया हुआ है कि add या फिर subtract multiplication, division या फिर इन में से कोई नहीं ठीक है, तो P1 और P2 आपका odd prime number है इसके लिए भी हम पुरा property देखे हुए थे, हमको सिर्फ इतने का काम है, कितना का कि जब भी एक odd दूसरे odd से जुड़ता है तो वो क्या हो जाता है, आपका even हो जाता है और even number कभी भी आपका prime नहीं होगा, 2 के अलावा, ठीक है, तो देखे पहला option अगर हम चेक करते है add और subtract, ठीक है मतलब अगर आप add और subtract कर रहे है दो odd और odd को ठीक है, तो क्या होगा हमें से even number आएगा, मतलब वो क्या हो जाएगा आपका composite, तो पहला option हम लोग का हो नहीं सकता दूसरा multiplication अगर आप दोनों number को multiply कर रहे है ठीक है, मतलब क्या P1 into P2, तो अब इसके factors क्या क्या हो जाएंगे, 1 अब P1 into P2 तो हो गा ही साथ से साथ P1 individually और P2 individually, ये इसके अब क्या हो गए 4 factors हो गए, कम से कम मतलब क्या हो गए, अगर 2 से ज़्यादा factor हो गए, मतलब क्या है ये number भी आपका prime नहीं है मतलब हम दो odd prime को अगर हम multiplication भी करेंगे, तो अभी वो prime नहीं ही हो सकते, ठीक है possible ही नहीं है, ठीक है उसके बद क्या बोलता है, division ठीक है, prime number को prime number से कभी भी divide करेंगे, तो क्या होगा देकि, prime number को किसके और number से divide होता नहीं है, आप दूसरे prime number से divide करेंगे, तो हमेसे आपके decimal में option आएगा, और prime number क्या होता था, natural number होता था, कभी decimal में नहीं हो सकता, इसलिए क्या होगा, इसमें division भी नहीं हो सकता, क्या होगा इसका answer, none of these, ठीक है, देखिए इसके बाद जैसे कुछ questions होते हैं, जैसे आपको unit digit find करना है, इस number का clear, कुछ option दिया हुआ है तो ये तो हम लोग पढ़ेंगे जब unit digit में देखेंगे तब, लेकिन इसमें अगर हम यहाँ पे 4 का divisibility जानते हैं तो हमको इतना पूरा को divide करने के ज़रती नहीं है, ठीक है, 121 को divide करने के ज़रती नहीं है, 5684 को divide करने के ज़रती नहीं है, ठीक है, यह एक तरिके से हमको divisibility का use पढ़ता है, जैसे इस type के question हो गया, ठीक है, आपको last के two digit बताना है, तो इसमे होता है, इसी प्रेकार को कुस्टन जो डारेक्ट डियुजिबिल्टी बेश रहते हैं जैसे इस तरीके का है कि 6 3 स्री 6 5 3 X Y 90 से डियुजिबल है तो बताई है X प्लस Y का तो हमको यहाँ पर 90 का डियुजिबिल्टी चेक करना है या फिर 88 का डियुजिबिल्टी चेक करना है या फिर इस तरीके कुछ equation टाइप के में दिया है 6 N square प्लस 6 N इस तरीके के question को solve करने के लिए हमको disability पढ़ना जोर रही है ठीक है तो हमारे अगले lecture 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 5 में हम divisibility देखेंगे 1 से लेके 20 तक का और साथी साथ हम कुछ basic से rule देखेंगे ठीक है पिछले वाले में हम question भी क्या देखें कि 90 से divide करना है 88 से divide करना है तो इस तरीके के कुछ basic से rules देखेंगे ठीक है और अभी तक से हम लोग जितना पढ़े हैं यह slide notes अगर आपको download करना है तो निचे description box में इसका link दिया हुआ है ठीक है वहाँ आप जरूर देखिएगा चेक किजिएगा उसके अलावा अगर आपका कोई कोई भी suggestion हो कोई भी idea हो ठीक है कोई भी doubt हो या कुछ भी question हो ठीक है तो आप comment box पर भी बता सकते हैं हमारे telegram group और channel दोनों है ठीक है और या फिर आप unacademy पर follow कर सकते हैं और हमारे whatsapp group पर भी पूछ सकते हैं ठीक है वहाँ आप अराम से discuss कर सकते हैं आपका कुछ भी question रहे या topic रहे पढ़ाई से related ही न और जिनको question है वो question पूछें और जिनको answer पता है वो answer जरूर बता है ठीक है इसके अलावा अगर आपको study material कुछ भी चाहिए notes कुछ भी चाहिए तो हमारे youtube के description box, telegram, unacademy और whatsapp से जरूर जूरिएगा इसके अलावा book recommendation के लिए कुछ लोग पूछते हैं तो इसके video का link भी आपको description box में दिया हुआ है उसके अलावा बागी के जो जरूरी information है वो भी आपको वहाँ जरूर मिल जाएगा ठीक है तो उस जल्दी अगले lecture में तब तक के लिए thank you, अगर आप channel को subscribe नहीं किये हैं तो just subscribe जरूर कीजिएगा, thank you